आप सभी का आपके अपने YouTube channel super concept classes में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ Political Science के सेट टू जो कि Sharma Guess Paper में दिया गया है, और यहाँ पर जितना भी क्वेश्चंस दिया गया है हर एक क्वेश्चंस को यहाँ पर मैं आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ पर मान के चलिए अगर किसी भी क्वेश्चन का आंसर गलत दिया गया है तो यहाँ पर मैं आपको सुधार कर बताऊंगा कि उसका सही आंसर क्या होने वाला है। और इससे पहले मैंने आपको सेट वन का कंप्लीट सॉल्यूशन बता दिया है और बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी बताया था मैंने वहाँ पर आपको। तो अगर आपने सेट वन के वीडियो को नहीं देखा तो सबसे पहले आप सेट वन के वीडियो को देख लीजिए, फिर आप सेट टू के वीडियो को देखिए तो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर कुल मिलाकर आपका चालीस क्वेश्चन है जो कि चालीस नंबर का है, ठीक है। और अगर बात करें टाइम का तो यहाँ पर आपको एक घंटा तीस मिनट यानी कि डेढ़ घंटा का समय दिया जाएगा। तो चलिए एक एक करके हम लोग हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है क्या है कि शीत युद्ध का अंत कब हुआ। तो ये जो आपका शीत युद्ध है ना, जब हमारा द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो जाता है, द्वितीय विश्व युद्ध स्टार्टिंग हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस में और ये चला था उन्नीस सौ पैंतालीस तक। तो जैसे ही उन्नीस सौ पैंतालीस में हमारा द्वितीय विश्व युद्ध खत्म हो जाता है तो यहीं से हमारा स्टार्ट होता है शीत युद्ध। तो शीत युद्ध जो स्टार्ट होता है उन्नीस सौ पैंतालीस से स्टार्ट होता है और उन्नीस सौ इक्यानवे तक चलता है। याद रखिएगा उन्नीस सौ पैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे तक का ये जो दौर है इसे शीत युद्ध का दौर कहा जाता है। मतलब जो शीत युद्ध का जो टाइम पीरियड है यही है उन्नीस सौ पैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ इक्यानवे। तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या बोला गया है, क्वेश्चन में बोला गया है कि शीत युद्ध का अंत कब हुआ। तो कब हुआ था, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। क्लियर है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू क्या है कि द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक हुआ। मैंने आपको अभी बताया जो हमारा द्वितीय विश्व युद्ध था, सेकंड वर्ल्ड वार जो था, ये हमारे स्टार्टिंग हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस में और ये चला था उन्नीस सौ पैंतालीस तक, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा, उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस, ये जो ऑप्शन नंबर टू है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए अगर बात किया जाए प्रथम विश्व युद्ध का, ठीक है, अगर कोई बोलेगा आपसे, अगर कोई पूछेगा कि प्रथम विश्व प्रथम विश्व युद्ध बताओ कि कब से कब तक हुआ था, तो देखिए प्रथम विश्व युद्ध आपका हुआ था उन्नीस सौ चौदह से लेकर उन्नीस सौ अठारह तक। याद रखिएगा जो प्रथम विश्व युद्ध है ये आपका हुआ था उन्नीस सौ चौदह से लेकर उन्नीस सौ अठारह तक, और द्वितीय विश्व युद्ध आपका हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर उन्नीस सौ पैंतालीस तक। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, देखिए कि निम्न में से किस देश द्वारा नाटो का नेतृत्व किया गया, ठीक है। तो यूएसए, यूएसए ने क्या किया था, नाटो का नेतृत्व किया था। और देखिए यूएसए ने और दो संगठन, एक आपका सीटो और एक आपका सेंटो, ठीक है, कुल मिलाकर तीन, एक सीटो, एक सेंटो और एक नाटो, ये तीन का नेतृत्व किया था यूएसए, ठीक है। और जो आपका सोवियत संघ था उन्होंने क्या किया था, वार्सा संधि या फिर वार्सा पैक्ट का नेतृत्व किया था, याद रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या है कि निम्न में से किस देश द्वारा नाटो का नेतृत्व किया गया, तो इसका सही आंसर हो जाएगा यूएसए, ठीक है। और सोवियत यूनियन यानी कि सोवियत संघ ने किसका क्या था, तो वार्सा पैक्ट का, ठीक है, वार्सा पैक्ट, ठीक है, वार्सा पैक्ट, याद रखिएगा सर, ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैंने आपको सेट वन में बहुत ही अच्छे तरीके से हर एक चीज के बारे में समझाया था। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, जिसका मैं जिक्र कर रहा था वही चीज दे दिया गया है कि सोवियत संघ ने कौन सा सैनिक गुट बनाया, तो मैंने आपको बताया कि वार्सा संधि बोलिए या फिर वार्सा पैक्ट बोलिए।
और जो बाद बाकी यहाँ पर जो आप देख पा रहे हैं नाटो है, सीटो है, सेंटो है, ये सब के सब किसका है? तो यूएसए का है। सब ये सब किसका है? यूएसए का है। और ये जो वार्सा संधि यानी कि वार्सा पैक्ट जो है ये आपका सोवियत संघ का है। चलिए आगे देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है कि गुट निरपेक्षता की नींव रखने में किस भारतीय नेता का प्रमुख योगदान था? तो ये था पंडित जवाहरलाल नेहरू का, ठीक है। तो नेहरू इसका सही आंसर हो जाएगा। पांच का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है कि प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? ये जो आपका प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन हुआ था इसके अध्यक्ष कौन थे आपको बताना है। तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा? मार्शल टीटो इसका सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मार्शल टीटो इसका सही आंसर हो जाएगा। ये जो यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू दिया गया है ना सुकर्णो, ये सही नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर नार्शल लिख दिया है जबकि मार्शल होना चाहिए, मार्शल टीटो इसका सही आंसर होगा। तो याद रखिएगा जो आपका प्रथम गुटनिरपेक्ष सम्मेलन हुआ था इसका जो अध्यक्ष था कौन था? तो मार्शल टीटो, ठीक है। क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? मार्शल टीटो इसका सही आंसर हो जाएगा। आप अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है कि जापान में किन शहरों में परमाणु बम गिराए गए थे? तो जापान के दो प्रमुख शहर, एक आपका हिरोशिमा और एक आपका नागासाकी, इन दो शहरों में परमाणु बम गिराए गए थे। और देखिए जो परमाणु बम का जो नाम था, कूट नाम था, क्या क्या नाम था? एक का नाम था लिटिल बॉय और दूसरा का नाम था फैटमैन, ठीक है, लिटिल बॉय और फैटमैन। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर एट क्या है कि सोवियत समाजवादी गणराज्य की स्थापना कब हुई? तो इसका जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था, याद रखिएगा। कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्रह में हुआ था। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर नाइन कि सोवियत राजनीतिक प्रणाली किस विचारधारा पर आधारित थी? ठीक है, तो ये किस विचारधारा पर आधारित थी? तो समाजवादी, ठीक है, समाजवादी बोलिए या फिर साम्यवादी बोलिए, दोनों का मतलब एक ही होता है। समाजवादी बोलिए साम्यवादी बोलिए कोई दिक्कत नहीं है, समाजवादी भी सही होगा साम्यवादी भी सही होगा। और आपका जो अमेरिका था, अमेरिका कैसा था, कैसा विचारधारा रखने वाला देश था? ठीक है, तो पूंजीवादी, ठीक है, मतलब अमेरिका पूंजीवादी को मतलब फॉलो करता था और सोवियत संघ यानी कि जो सोवियत राजनीतिक प्रणाली जो है वो समाजवादी या फिर साम्यवादी विचारधारा को फॉलो करता था। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए यहाँ पर सोवियत का बोला गया है इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? समाजवादी या फिर साम्यवादी जो बोलेंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या है कि शॉक थेरेपी को अपनाया गया। शॉक थेरेपी को कब अपनाया गया था यहाँ पर आपको बताना है। तो शॉक थेरेपी को अपने आपका यहाँ पर अपनाया गया था उन्नीस सौ नब्बे में। कब अपनाया गया था? उन्नीस सौ नब्बे में अपनाया गया था, याद रखिएगा। शॉक थेरेपी को कब अपनाया गया? उन्नीस सौ नब्बे में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर ग्यारह यहाँ पर क्या है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है कि सोवियत संघ के विघटन के लिए कौन सोवियत नेता उत्तरदायी थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि मिखाइल गोर्बाचेव, ठीक है, मिखाइल गोर्बाचेव इसके लिए उत्तरदायी था। क्वेश्चन नंबर बारह क्या है देख लीजिए सर कि बर्लिन की दीवार किस वर्ष गिराई गई। देखिए बर्लिन का दीवार जो है किस वर्ष गिराया गया था यहाँ पर पूछा गया है। तो नाइनटीन एटी नाइन में गिराया गया है। और देखिए मैंने आपको सेट वन में बर्लिन की दीवार का जो कंप्लीट कंसेप्ट था मैंने आपको समझाया था, इसलिए आप लोग सेट वन को देख लीजिए। यहाँ पर मैं आपको ज़्यादा नहीं करूंगा, बस यहाँ पर आपसे आप सेट वन को देख लीजिए, वहाँ पर आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगा। तो बर्लिन की जो ये आपका दीवार है ये नाइनटीन एटी नाइन में गिराया गया था, यानी कि उन्नीस सौ नवासी में गिराया गया था। और बर्लिन का जो दीवार था ये लगभग लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर के आसपास था, ठीक है। खैर कोई दिक्कत नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है कि जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? तो जर्मनी का एकीकरण आपका उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था, याद रखिएगा। जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है कि अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर आतंकवादियों का हमला कब हुआ? देखिए इसी घटना को हम लोग बोलते हैं नाइन इलेवन का घटना। क्या बोलते हैं? नाइन इलेवन का घटना। तो नौ महीने होता है सितंबर, नौ महीने क्या होता है? सितंबर महीने होता है, और इलेवन महीने इलेवन, तो इलेवन सितंबर को ये घटना हुआ था। तो ग्यारह सितंबर को हुआ था। देखिए कोई ऑप्शन है ग्यारह सितंबर का? बिल्कुल है, ऑप्शन नंबर एक है ग्यारह सितंबर दो हज़ार एक, ठीक है। तो ये जो घटना हुआ था ग्यारह सितंबर दो हज़ार एक को हुआ था और इसी को बोलते हैं नाइन इलेवन की घटना, ठीक है। नाइन इलेवन की घटना इसी को बोला जाता है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लीजिए कि ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम निम्नांकित में से किस देश द्वारा चलाया गया था? देखिए यहाँ पर जितना भी ऑपरेशन है ना, सारा का सारा ऑपरेशन आपका अमेरिका के द्वारा ही चलाया गया था, ठीक है। तो पंद्रह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, यानी कि यूएसए, यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, इसका सही आंसर हो जाएगा। सारा का सारा जितना भी ऑपरेशन है, चाहे ऑपरेशन एंड्यूरिंग फ्रीडम हो, चाहे ऑपरेशन इनफाइनाइट रीच हो, कोई सा भी ऑपरेशन हो आपका अमेरिका द्वारा ही चलाया गया है यहाँ पर, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है कि कुवैत को किस राज्य के अवैध चुंगल से मुक्त कराया गया? तो ये जो कुवैत है, कुवैत पर कब्जा कौन किया था? तो इराक किया था, ठीक है। और इसी के चलते क्या हुआ था? प्रथम खाड़ी युद्ध हुआ था, ठीक है। इसी के चलते क्या हुआ था? प्रथम खाड़ी युद्ध, जिसको हम लोग बोलते हैं ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म बोलते हैं, और यह भी अमेरिका द्वारा ही चलाया गया था। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सत्रह देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह की खाड़ी युद्ध के समय इराक के राष्ट्रपति थे कौन थे? तो सद्दाम हुसैन थे। कौन थे? सद्दाम हुसैन थे, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अठारह क्या है। क्वेश्चन नंबर सत्रह एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अठारह क्या है कि किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने नई विश्व व्यवस्था का चित्र प्रस्तुत किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जॉर्ज बुश, ठीक है। जॉर्ज बुश इसका सही आंसर हो जाएगा, जॉर्ज बुश ने प्रस्तुत किया था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या देखिए, क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि एक ध्रुवीयता की स्थिति किस देश की शक्ति की परिचायक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका। क्योंकि देखिए जब शीत युद्ध हमारा जो स्टार्टिंग हुआ था ना, उस टाइम दो महाशक्ति मतलब वहां पर जनरेट हुआ था, एक आपका यूएसए और एक आपका यूएसएसआर, यानी एक आपका अमेरिका और एक आपका सोवियत संघ, जिसको हम लोग बोलते थे दो ध्रुवीय विश्व, ठीक है। और बाद में क्या होता है, उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या होता है, सोवियत संघ का विघटन हो जाता है और बचकर कौन रहता है, तो अमेरिका बचकर रहता है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा यूएसए, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर बीस क्या है कि दूसरी दुनिया का आशय किन देशों से था? तो कम्युनिस्ट देश, जो भी कम्युनिस्ट देश था उसका कम्युनिस्ट देश को ही बोला जाता है दूसरी दुनिया का देश, ठीक है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या है देख लीजिए कि जी सेवेंटी सेवन का आशय दुनिया के किन देशों से है? तो विकासशील देशों से। किससे? विकासशील देशों से इसका संबंध है। तो इक्कीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या है देख लीजिए कि उन्नीस सौ सत्तावन में अपनी स्थापना के समय यूरोपीय संघ का आ, क्या नाम था? देखिए जो अभी आपका यूरोपीय संघ है इसका स्थापना हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन में, तो उस टाइम क्या नाम था इसका आपको बताना है। तो उस टाइम नाम था यूरोप का आर्थिक समुदाय। इसका क्या नाम था? यूरोप का आर्थिक समुदाय इसका नाम था, ठीक है। तो 22 का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तेईस क्या है कि माओ किस देश का शासक था? तो ये था चीन का शासक। कहाँ का शासक था? चीन का शासक था। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस क्या है कि चीन ने विदेश व्यापार हेतु तो खुले द्वार की नीति कब अपनाई? कब अपनाया गया था? तो उन्नीस सौ अठहत्तर में अपनाया गया था, याद रखिएगा। ये जो खुले द्वार की नीति है, ओपन डोर जो है, ये जो मतलब नीति है, ये चीन ने अपनाया था, ठीक है सर। आगे देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या है कि भारत और चीन के बीच पंचशील समझौता कब हुआ? ये जो पंचशील समझौता, इसका नाम इसलिए पड़ा था क्योंकि यहाँ पर पांच मुद्दा के ऊपर डिस्कस किया गया था, ठीक है। और भारत और चीन के बीच ये समझौता हुआ था, पंचशील समझौता कब हुआ था? तो उन्नीस सौ चौवन में हुआ था, याद रखिएगा। पंचशील समझौता कब हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या है कि कौन सा वर्ष भारत चीन मित्रता वर्ष के रूप में मनाया गया? कौन सा वर्ष? तो दो हज़ार छह, दो हज़ार छह भारत चीन मित्रता वर्ष के रूप में मनाया गया था। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या है कि दक्षेस, जिसको बोला जाता है सार्क, तो सार्क के गठन के समय इसके सदस्य संख्या कितनी थी? देखिए जिस टाइम इसका गठन हुआ था उस टाइम इसका सदस्य संख्या था सात, और अभी फिलहाल कितना है? आठ है। अफगानिस्तान को जोड़ा गया है। किसको जोड़ा गया है? अफगानिस्तान को जोड़ा गया है। कब जोड़ा गया है? तो दो हज़ार सात में जोड़ा गया है, याद रखिएगा। अफगानिस्तान को दो हज़ार सात में जोड़ा गया है और अभी वर्तमान में आठ सदस्य है। लेकिन जिस टाइम दक्षेस यानी कि जिस टाइम सार्क बना था उस टाइम इसका सदस्य संख्या कितना था? सात था। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए क्या है कि सार्क का उन्नीसवां सम्मेलन जो रद्द हो गया कहाँ होने वाला था? तो ये पाकिस्तान के इस्लामाबाद में होने वाला था, ठीक है। तो अट्ठाईस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या है कि दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा भारत, ठीक है, भारत इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस क्या है देखिए कि बांग्लादेश की उत्पत्ति कब हुई? तो उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या है कि फरक्का समझौता किससे संबंधित है? तो भारत और बांग्लादेश से संबंधित है ये आपका फरक्का समझौता, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस क्या है, क्वेश्चन नंबर बत्तीस देख लीजिए यहाँ पर क्या है कि कौन सी रेखा भारत और बांग्लादेश के बीच सीमा निर्धारण करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रेड क्लिफ लाइन। क्या हो जाएगा? रेड क्लिफ लाइन इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या है देख लीजिए सर, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या है देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तैंतीस की परमाणु अप्रसार संधि कब हुई? तो ये आपका हुआ था उन्नीस सौ अड़सठ को। कब हुआ था? उन्नीस सौ अड़सठ को हुआ था, याद रखिएगा उन्नीस सौ अड़सठ को ये आपका परमाणु अप्रसार संधि हुआ है, ठीक है। खैर कोई दिक्कत नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चौंतीस क्या है कि उन्नीस सौ पैंतालीस में संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई, उसका मौलिक सदस्य कौन था? तो देखिए जो आपका संयुक्त राष्ट्र संघ है यानी कि जो आपका यूएनओ है, इसका स्थापना हुआ था आपका चौबीस अक्टूबर उन्नीस में, ठीक है, 24 अक्टूबर 1945 में हुआ था और इसके 6 दिन बाद यानी कि 30 अक्टूबर को भारत इसका सदस्य बन जाता है। इसलिए इसका जो मौलिक सदस्य होगा कौन होगा? भारत होगा, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा भारत। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, ये हर एक बार पूछा जा रहा है, बहुत ही सिंपल और अच्छा क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का वर्तमान महासचिव कौन है? तो कौन है? तो एंटोनियो गुटेरेस है। कौन है? एंटोनियो गुटेरेस है। और ये कहाँ से है? तो पुर्तगाल से है। कहाँ से है? पुर्तगाल से, याद रखिएगा। ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एंटोनियो गुटेरेस किस देश से संबंधित है, तो कहाँ का है? तो पुर्तगाल का है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 36 देख लीजिए क्या है कि किसकी सिफारिश पर संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा महासचिव की नियुक्ति करती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुरक्षा परिषद। 36 का क्या हो जाएगा? एक, इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या है कि सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों की संख्या क्या है? तो पांच है और अस्थायी कितना है? तो दस है। तो यहाँ पर स्थायी आपका पांच हो गया। और मैंने आपको ट्रिक भी बार बार बता के रखा कि रूस का फेस इसका ट्रिक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रूस का फेस, जो पांच देश है इसका नाम हो जाएगा रूस का फेस। तो रूस माने रूस हो गया, एफ माने फ्रांस, ए माने अमेरिका, सी माने चाइना और ई माने इंग्लैंड। तो रूस का फेस इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट क्या है कि अमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? तो थर्टी एट का जो आपका सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? लंदन। लंदन इसका सही आंसर हो जाएगा। अड़तीस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या है कि भूमंडलीकरण किस बात विचारधारा पर टिका है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उदारवाद। किस विचारधारा पर टिका है? तो उदारवाद के विचारधारा पर टिका है। आगे देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, फिर हमारी चैप्टर खत्म हो जाएगा, एक्चुअल में सेट टू खत्म हो जाएगा कि भूमंडलीकरण का संबंध किससे है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि उदारीकरण भी हो जाएगा और निजीकरण भी हो जाएगा। तो चालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि इन दोनों से। क्लियर है? तो यहाँ पर मैंने आपको कंप्लीट सेट टू का जितना भी क्वेश्चन था सारा बता दिया। और इसके बाद हमारा आने वाला है चैप्टर वाइज, ठीक है, चैप्टर वाइज जितना भी होगा छह या सात चैप्टर जो भी आपको पढ़ना है, हर एक चैप्टर का आपको एक एक करके वीडियो मिल जाएगा और बहुत ही जल्द शर्मा गेस कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।